oladoc यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आयशा वासिफ़ है और मैं सर्जीमेड हॉस्पिटल लाहौर में कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट के तौर पे काम कर रही हूँ। आज मैं एक बहुत ही कॉमन बीमारी के बारे में आपसे बात करना चाहूँगी जिसका नाम है पॉलीसिस्टिक ओवरीज़।
पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।
और पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ एक ऐसी बीमारी है जिसमें ख़वातीन की अंडेदानियाँ, जिनको अंग्रेज़ी में ओवरीज़ कहा जाता है और urdu में इनको अंडेदानी के अलावा बैज़ादानी भी कहा जाता है, उसमें बहुत सारी छोटी छोटी पानी की थैलियाँ बन जाती हैं। इसको पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ कहते हैं मेडिकल टर्म्स में। इस बीमारी में ये बीमारी किस वजह से हो जाती है इसके बारे में तो अभी तक सही तरीके से दरियाफ़्त नहीं किया जा सका, लेकिन ये ज़रूर है कि बच्चियों के ख़ानदान में उनके और अफराद अगर इस बीमारी का शिकार हों, जैसा कि उनकी वालदा, उनकी सिस्टर्स, उनकी खाला, इस तरह लोगों में अगर ये बीमारी पाई जाती हो तो बा, बाकी बच्चियों में भी इस बीमारी के होने का ख़दशा बढ़ जाता है। साथ ही साथ अगर बच्चियां, जैसे कि आजकल देखा जाता है कि चाइल्डहुड ओबेसिटी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो जब बच्चियां अगर उनका थोड़ी सी मोटी हों तो उनमें इसका ख़दशा बढ़ जाता है। इस बीमारी में जो अलामात होती हैं वो शुगर के मरीज़ों की अलामात से काफ़ी मिलती जुलती होती हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि शुगर के मरीज़ों में या तो इंसुलिन ना नहीं होती या इंसुलिन काम नहीं कर पाती। इसी तरह पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ के मरीज़ों में भी शुगर का लेवल खून में बढ़ जाता है, जिसकी बुनियादी वजह यही होती है कि इंसुलिन प्रॉपर तौर पर काम नहीं कर पाती। इंसुलिन होती ज़रूर है लेकिन काम नहीं कर पाती, जिसकी वजह से मज़ीद पेचीदगियाँ शुगर के ब्लड में ज़्यादा होने की वजह से होना शुरू हो जाती हैं। अब हम बात करेंगे इसकी तशख़ीस के बारे में कि वो कौन सी अलामात हैं जिससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या आपको पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ तो नहीं है। उसमें तीन से चार चीज़ें हैं और उनमें से उनमें सब चीज़ों का होना ज़रूरी नहीं है एक मरीज़ में, जैसा कि माहवारी का महीने के महीने ना आना, ये एक बहुत अहम अलामत है जिसमें फ़ौरन ही बच्चियों को, ख़वातीन को अंदाज़ा हो जाता है कि कोई ना कोई मसला ज़रूर दरपेश है। तो इन ख़वातीन में माहवारी महीने के महीने नहीं आती, बल्कि दो से तीन माह के बाद या तो ख़ुद आ जाती है या उनको दवाइयाँ दी जाती हैं ताकि माहवारी आ सके। दूसरी और बहुत इम्पॉर्टेंट अलामत ये है कि ख़वातीन के चेहरे पर और जिस्म पर बाल ज़्यादा उगना शुरू हो जाते हैं और पहले से मौजूद बाल साख्त में मोटे होना शुरू हो जाते हैं और साथ ही साथ चेहरे पर दाने बनना शुरू हो जाते हैं जो कि देखने में भी भले मालूम नहीं होते। इसी तरह इन ख़वातीन में अल्ट्रासाउंड के ऊपर पॉलीसिस्टिक ओवरीज़, अगर अल्ट्रासाउंड करवाएं तो पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ भी देखी जा सकती हैं। ये अलामात, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि सारी अलामात का एक मरीज़ में होना ज़रूरी नहीं है। इनमें से कोई दो सी चीज़ें जैसे कि वज़न का बढ़ जाना, वज़न तो बढ़ा ही होता है इनमें, जैसे कि चेहरे पर बाल होना, जिस्म पर दाने, चेहरे पर दाने या माहवारी का बेकायदा हो जाना, ये बहुत काफ़ी है इसको जांच लेने के लिए कि मरीज़ को पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ हैं। इसके बावजूद हम खून के कुछ टेस्ट भी करवाते हैं जो कि माहवारी के दूसरे दिन करवाए जाते हैं, जिनसे hormones का आपस के मिकदार में जो उनका तनासुब होता है वो आगे पीछे हो जाता है। सो इस तरीके से मरीज़ की तशख़ीस की जाती है। अब मैं बात करना चाहूँगी हमल की दुश्वारी की, क्योंकि इन ख़वातीन में जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि माहवारी बाकायदगी से महीने के महीने नहीं आ रही होती, इस वजह से इन मरीज़ों में रेगुलर तौर पर अंडे ना बनने की वजह से हमल होने में मसाइल का सामना होता है। लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं कि हमल हो नहीं सकता। इस मर्ज़ में मरीज़ के अलामात को सामने रख कर इलाज किया जाता है। जैसा कि मैंने बताया, आम तौर पर ये ख़वातीन या ये बच्चियाँ थोड़ी मोटी होती हैं तो उनका वज़न ज़्यादा हुआ होता है, तो उनको वज़न कम करने का हदायत दी जाती है। लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी है, मैं यहाँ थोड़ी सी आगाही भी देना चाहूँगी कि खुदारा वो डाइट प्लान्स ना इस्तेमाल करें जो कि आपको वज़न फ़ौरन से तो कम करवा देते हैं, लेकिन उनके नुकसानात हमेशा के लिए आपके साथ रहते हैं। ख़ास तौर पर वो डाइट्स जिनमें दो से तीन माह के अंदर आपका वज़न नब्बे से पचास किलो पे आ जाता है, वो लॉन्ग लास्टिंग रिज़ल्ट्स नहीं होते। इसका बेहतरीन तरीका यही है कि खाने की मिकदार को थोड़ा कम किया जाए उसमें, और खाने में मुतवाज़न ग़िज़ा का इस्तेमाल किया जाए, जैसा कि carbohydrates, fats, proteins, vitamins, minerals, ये सारे कंपोनेंट्स जो कि कुदरत ने हमें फ़राहम किए हैं, उन सब को इस्तेमाल में लाना चाहिए। और आटे में वाइट आटे की मिक्सिंग बहुत कम होनी चाहिए, उसमें होल व्हीट आटा बेस्ट है। सिमिलरली आप मिल्की ब्रेड या वाइट ब्रेड की बजाय ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल करें, बग़ैर छने हुए आटे की रोटी खाएँ। सालन के ऊपर चिकनाई और तरी का इस्तेमाल कम करें, ऑयल कम इस्तेमाल करें और फलों और सब्ज़ियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें और बेकरी की अशिया और क्रीम और केक्स वग़ैरह कम से कम इस्तेमाल करें। इसी तरह आधा घंटा रोज़ाना वर्जिश को अपना मामूल बनाएं तो वज़न ख़ुद ब खुद कम होना शुरू हो जाएगा। जब वज़न कम होना शुरू हो जाए, सिर्फ़ छः से सात किलो वज़न ही कम हो जाए, तो आम तौर पर सारे मसाइल वापस ठीक होना शुरू हो जाते हैं और माहवारी बाकायदा होना शुरू हो जाती है। और जब माहवारी बाकायदा हो जाए तो हमल के होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर माहवारी इन सब चीज़ों से बाकायदा ना हो जाए, ना हो सके तो भी हम दवाइयाँ दे सकते हैं, लेकिन ये दवाइयाँ डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। इन दवाइयों के इस्तेमाल से माहवारी बाकायदा हो जाती है और फिर हम अल्ट्रासाउंड करके हम अंदाज़ा लगा लेते हैं कि क्या अंडे दानियों ने अंडे प्रॉपर तरीके से बनाना शुरू कर दिए हैं कि नहीं। और अगर ऐसा हो कि माहवारी बाकायदा होने के बावजूद अंडे ना बनने की सूरत हाल दरपेश हो तो हम अंडे बनाने वाली गोलियां भी दे सकते हैं। लेकिन इन दवाइयों को फिर मैं दरख़्वास्त करूँगी कि इन दवाइयों को भी डॉक्टर की तजवीज़ के बग़ैर मत इस्तेमाल करें, क्योंकि इनके साइड इफ़ेक्ट्स से हम बिल्कुल नावाकिफ़ हैं। इसके बहुत शदीद और संगीन साइड इफ़ेक्ट जो कि ओवेरियन कैंसर है, अंडेदानी का कैंसर बन जाता है, जो कि जानलेवा साबित होता है और बहुत लेट इसकी तशख़ीस होती है, उससे बचा जा सके। इसलिए इन दवाइयों को इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से रुजू करना ज़रूरी है। और जब हमल हो जाए तो उसके बाद डॉक्टर से बर वक्त चेकअप करवाना ज़रूरी है, क्योंकि हमल के पहले तीन माह बहुत क्रिटिकल होते हैं, क्योंकि बच्चे की बनावट हो रही होती है और वो बड़ा सेंसिटिव टाइम होता है जिसमें फॉलिक एसिड की टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी होता है। इसी तरह हमल में बहुत ज़रूरी है कि बर वक्त डॉक्टर के बताए हुए टाइम के हिसाब से जाया जाए, क्योंकि इन मरीज़ों में शुगर की शिकायत होने का ख़दशा ज़्यादा होता है। ये थी कुछ बातें हमल की दुश्वारी के बारे में जो कि इन पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ के मरीज़ों को दरपेश होती हैं। अगर इसके बारे में आपको कुछ और मालूमात चाहिए हों या आप इलाज करवाना चाहते हों तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर से अपॉइंटमेंट बुक करवाएं, मशवरे से मुस्तफ़ीद हों।